आज है 22 अक्टूबर 2023, दिन रविवार। Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। करोड़ों लाडली बहनों को फिर मिलेगा Diwali से पहले तोहफा। मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के लाभार्थियों के लिए खुशखबरी है। Diwali और मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले राज्य की शिवराज सरकार एक दशमलव तीन एक करोड़ लाडली बहनों को एक बार फिर से बड़ा तोहफा देने जा रही है। नवंबर में योजना की छठी किस्त के बारह सौ पचास रुपए जारी किए जाएंगे। सीएम शिवराज सिंह चौहान का कहना है कि कांग्रेस ने मेरी शिकायत चुनाव आयोग से की थी कि शिवराज चुपचाप महिलाओं के खातों में पैसे डाल रहा है। मैं चुपचाप पैसा क्यों डालूं? डंके की चोट पर आने वाली दस तारीख को सभी लाडली बहनों के खातों में बारह सौ पचास रुपए डालूंगा। लाडली बहना योजना पर बड़ी घोषणा, चुनाव के बाद बहनों को मिलेंगे तीन हजार रुपए। इसी साल लाडली बहना योजना की शुरुआत हुई, जिसके अंतर्गत मात्र साढ़े चार सौ रुपए में गैस सिलेंडर, हर महीने बारह सौ पचास रुपए की मासिक किश्त और महिलाओं के लिए फ्री आवास देने का प्रावधान किया गया। महिलाओं को दी जाने वाली शुरुआती मासिक किश्त हजार रुपए थी, लेकिन सरकार ने इसे बढ़ाकर बारह सौ पचास कर दिया। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में हुई अपनी चुनावी रैली में ये घोषणा की है कि चुनाव के बाद महिलाओं को दी जाने वाली किश्त को लगातार बढ़ाकर तीन हजार रुपए तक किया जाएगा। विधानसभा चुनाव के चलते राज्य सिविल सेवा मुख्य परीक्षा स्थगित, नया शेड्यूल जारी। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के चलते 30 अक्टूबर 2023 से शुरू होकर 4 नवंबर 2023 तक चलने वाली राज्य सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2022 स्थगित कर दी गई। अब ये परीक्षा 26 दिसंबर से शुरू होकर 31 दिसंबर 2023 तक आयोजित होगी। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के विशेष कार्य अधिकारी रविंद्र पंचभाई ने पीटीआई भाषा को बताया कि निर्वाचन आयोग के द्वारा राज्य विधानसभा चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा के मद्देनजर परीक्षा केंद्रों की उपलब्धता और सुरक्षा व्यवस्था की स्थितियों पर विचार के बाद हमने राज्य सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2022 की तारीखों को आगे बढ़ाने का निर्णय लिया है। PM Modi ने लागू की नई शिक्षा नीति, बोले सीएम shivraj. Madhya Pradesh CM Shivraj Singh Chauhan ने ग्वालियर में आयोजित बीजेपी की जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि भारत में शिक्षा पद्धति को बदलने की कई वर्षों तक चर्चा होती रही। मैकाले की शिक्षा पद्धति को बदलने के लिए कई आयोग बने, पर शिक्षा नीति वहीं की वहीं रही। लेकिन पीएम मोदी के नेतृत्व में नई शिक्षा नीति लागू हुई। कांग्रेस आई तो बंद हो जाएगी लाडली बहना योजना, गुना में चुनावी रैली के दौरान बोले सीएम शिवराज। मध्य प्रदेश में अगले महीने विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इसी को देखते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान गुना के चाचौड़ा में एक सार्वजनिक रैली को संबोधित किया। यहां उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो कोई लाडली या बहना नहीं होगी। वे भाजपा सरकार की कल्याणकारी योजनाओं को बंद कर देंगे।
इंदौर जयपुर के बीच चलेगी दोफेरा स्पेशल ट्रेन। उत्तर मध्य रेलवे इंदौर जयपुर इंदौर के बीच Diwali से पहले दो फेरा स्पेशल ट्रेन चलाएगा। इंदौर से ट्रेन का संचालन 26 अक्टूबर और 2 नवंबर को होगा, जबकि जयपुर से ये ट्रेन 25 अक्टूबर और 1 नवंबर को चलेगी। ट्रेन नंबर शून्य नौ सात शून्य दो Indore Jaipur superfast special Indore से तय तारीखों में रात दस बजकर बीस मिनट पर चलेगी और दस बजकर छप्पन मिनट पर देवास, ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर उज्जैन, एक बजकर दस मिनट पर नागदा, दो बजकर तैंतालीस मिनट पर रामगंज मंडी, शुक्रवार सुबह तीन बजकर पैंतीस मिनट पर कोटा, पाँच बजकर बीस मिनट पर सवाई माधोपुर और सात बजकर सात मिनट पर दुर्गापुर होते हुए शुक्रवार सुबह पौने आठ बजे जयपुर पहुंचेगी। पीसीएस परीक्षा के पंजीकरण की आगे बढ़ी अंतिम तिथि, अब इस दिन तक करें आवेदन। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस भर्ती प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए आवेदन की अंतिम तिथि को आगे बढ़ा दिया है। आधिकारिक कार्यक्रम के अनुसार एमपीपीएससी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के लिए इच्छुक उम्मीदवार 8 नवंबर 2023 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एमपीपीएससी राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए आवेदन फॉर्म जमा करने की आखिरी तारीख पहले 21 अक्टूबर थी, जिसे अब आगे बढ़ा दिया गया। परीक्षा में शामिल होने के इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एमपी में माइनिंग इंस्पेक्टर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू। मध्य प्रदेश में माइनिंग इंस्पेक्टर के पदों पर भर्ती निकली है। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से निकाली गई वैकेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। कैंडिडेट्स 19 नवंबर 2023 तक इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन करना होगा। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी ने जारी की अपनी तीसरी सूची। आम आदमी पार्टी ने शनिवार को मध्य प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए अपनी प्रत्याशियों की तीसरी सूची जारी कर दी। इस सूची में प्रदेश की तीस सीट से उम्मीदवार शामिल हैं। इंदौर पाँच से विनोद त्यागी और उज्जैन उत्तर से विवेक यादव को टिकट दिया गया है। मध्य प्रदेश के अड़सठ हजार अतिथि शिक्षकों को तीन माह से नहीं मिला वेतन, त्योहार का रंग रहेगा फीका। प्रदेश के अड़सठ हजार अतिथि शिक्षकों को तीन माह से वेतन नहीं मिला। इससे आने वाले त्योहार का रंग फीका होगा। इस माह में दशहरा व नवंबर में दीपावली का त्योहार आने वाला है। ऐसे में दोनों त्योहारों पर अतिथि शिक्षक आर्थिक रूप से परेशान होंगे। अतिथि शिक्षकों का कहना है कि मुख्यमंत्री ने दुगने मानदेय सहित कई घोषणाएँ की, लेकिन एक भी घोषणा पूरी नहीं हुई। अतिथि शिक्षक संघर्ष समिति के प्रदेश अध्यक्ष शंभू चरण दुबे ने बताया कि शासन ने इस माह से मानदेय दुगना कर अतिथि शिक्षकों के साथ छलावा किया है। त्योहारों और चुनाव के चलते पुलिस अलर्ट मोड पर मिले सख्त निर्देश। मध्य प्रदेश में दुर्गा उत्सव और विधानसभा चुनाव के मद्देनजर राजधानी भोपाल में पुलिस आयुक्त हरि नारायण चारी मिश्र ने शनिवार को सभी राजपत्रित अधिकारियों और थाना प्रभारियों की समीक्षा बैठक ली, जिसमें अतिरिक्त पुलिस आयुक्त अवधेश गोस्वामी, अतिरिक्त पुलिस आयुक्त अनुराग शर्मा और समस्त डीसीपी, एडीडीएल, डीसीपी, एसीपी एवं समस्त थाना प्रभारी मौजूद रहे।
पच्चीस अक्टूबर को नितिन गडकरी और 26 अक्टूबर को राजनाथ सिंह करेंगे एमपी का दौरा। बीजेपी के प्रदेश स्तर के नेताओं समेत राष्ट्रीय स्तर के नेता चुनाव प्रचार में जुट गए। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर 25 अक्टूबर को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर का दौरा करने वाले हैं। नितिन गडकरी प्रहलाद पटेल के नामांकन में शामिल होंगे, साथ ही रोड शो और जनसभा को भी संबोधित करेंगे। आपको बता दें कि अगले ही दिन 26 अक्टूबर को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी मध्य प्रदेश का दौरा करने वाले हैं। भोपाल के सहकारी हुनर हाट में देश भर से आए सौ शिल्पी। मध्य प्रदेश राज्य सहकारी संघ मर्यादित भोपाल द्वारा कार्यालय विकास आयुक्त वस्त्र मंत्रालय नई दिल्ली के सहयोग से गांधी शिल्प बाजार सहकारी हुनर हाट का आयोजन त्रिलंगा स्थित मध्य प्रदेश राज्य सहकारी संघ परिसर में किया जा रहा है। मेले में संपूर्ण भारतवर्ष से भाग लेने के लिए करीब सौ शिल्पी अपनी कलात्मक वस्तुएँ लेकर आए हैं। मध्य प्रदेश में बदलेगा मौसम, बढ़ेगी ठंड, घटेगा रात का तापमान। हवाओं का रुख बार बार बदलने से प्रदेश के तापमान में उतार चढ़ाव का सिलसिला बना हुआ है। वातावरण में नमी कम होने से मौसम शुष्क बना है। इस वजह से दिन के समय धूप में तलखी बरकरार है, लेकिन रात का तापमान सामान्य के आसपास बना रहने से ठंड का एहसास बढ़ने लगा है। दिन में रात के तापमान में और गिरावट का सिलसिला शुरू हो जाएगा। बिना अनुमति लिए रैली निकालकर की सभा, कांग्रेस विधायक सहित आधा सैकड़ा समर्थक पर मामला दर्ज। मुरैना में कांग्रेस से टिकट कटने पर सुमावली विधायक अजब सिंह कुशवाहा के द्वारा रैली निकालने और सभा करने पर विधायक उनके आधा सैकड़ा समर्थक और गार्डन संचालक के खिलाफ सिविल लाइन थाना पुलिस ने आचार संहिता के उल्लंघन का मामला दर्ज कर लिया है। गौरतलब है कि बीते रोज न्यू हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी स्थित विधायक अजब सिंह कुशवाहा के कार्यालय पर कुशवाहा समाज के तमाम लोग एकत्रित हुए और विरोध स्वरूप नारेबाजी की। फ्लाइंग स्क्वाड और पुलिस टीम ने की बड़ी कार्रवाई, कार से जब्त किए चार लाख पचानवे हजार रुपए। प्रदेश में जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आती जा रही है, वैसे वैसे पुलिस और प्रशासन अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। इसी को देखते हुए नागदा खाचरौद विधानसभा एसएसटी पॉइंट पर फ्लाइंग स्क्वाड और पुलिस टीम ने कार से चार लाख पचानवे हजार रुपए जब्त किए हैं। बता दें कि चुनाव आयोग ने आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद स्पष्ट गाइडलाइन जारी करते हुए कहा कि कोई भी व्यक्ति पचास हजार रुपए से अधिक की संपत्ति के साथ परिवहन करता है तो उसे उचित दस्तावेज प्रस्तुत करना होगा। व्हाट्सएप में आया अब तक का सबसे जरूरी फीचर, यूजर्स की हुई मौज। यूजर्स का पसंदीदा चैटिंग ऐप व्हाट्सएप एक और नया फीचर लेकर हाजिर है। इस फीचर की मदद से यूजर लॉक चैट्स को हाइड यानी छिपा सकेंगे। व्हाट्सएप के इस नए फीचर की जानकारी डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने दी है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने हाल ही में व्हाट्सएप बीटा एंड्रॉयड के दो दशमलव तेईस दशमलव इक्कीस दशमलव नौ अपडेट के बारे में बताया था। इसमें कहा गया था कि व्हाट्सएप एक सीक्रेट कोड क्रिएशन फीचर का काम कर रहा है। इसकी मदद से यूजर अपने प्रोटेक्टेड चैट फोल्डर को पासवर्ड से लॉक कर सकेंगे।
एमपी बीजेपी में बवाल, केंद्रीय मंत्री के गनर से मारपीट। मध्य प्रदेश में बीजेपी के टिकट वितरण को लेकर कार्यकर्ताओं में भारी नाराजगी है। जबलपुर में अपने प्रत्याशी को टिकट न दिए जाने को लेकर उन्होंने जबलपुर कार्यालय में जमकर हंगामा काटा। प्रदर्शनकारियों ने केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव को घेर लिया और उनके साथ जमकर बहसबाजी की। इसके बाद उनके गनर की पिस्टल छीनने की कोशिश की गई तो मारपीट हो गई। इसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। परेड कर शहीद एक सौ अठासी पुलिसकर्मियों को दी श्रद्धांजलि। दरअसल हर साल 21 अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। ये दिन उन बहादुर पुलिसकर्मियों को याद करने और सम्मान देने के लिए मनाते हैं जिन्होंने देशभक्ति और जनसेवा के भाव को चरितार्थ करते हुए अपने प्राण न्यौछावर कर दिए। वहीं इस दौरान उमरिया में देशभर के पुलिस विभाग में एक साल में शहीद हुए एक सौ अट्ठासी पुलिसकर्मियों के नामों का वाचन किया गया। बीजेपी की पांचवी सूची पर कमलनाथ का तंज। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने शनिवार को लंबे इंतजार के बाद पांचवी सूची जारी कर दी। इस सूची में बयानवे सीट्स की घोषणा की गई। अब इस सूची के बाद भाजपा अब तक 228 सीट्स पर अपने प्रत्याशी घोषित कर चुकी है। वहीं सूची पर पीसीसी चीफ कमलनाथ ने निशाना साधा। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी की पांचवी सूची ने ये स्पष्ट कर दिया है कि भाजपा नेतृत्वहीन होने के साथ ही दिशाहीन भी हो चुकी है। पूर्व के कार्ड धारकों को ही आयुष्मान कार्ड का लाभ। वर्तमान में 2019 के पूर्व के कार्ड धारकों को ही आयुष्मान कार्ड का लाभ मिलेगा। सरकार की महत्वाकांक्षी आयुष्मान भारत योजना के तहत आयुष्मान गोल्डन कार्ड धारक किसी भी सरकारी और सूचीबद्ध अस्पताल में वर्ष में पाँच लाख तक इलाज मुफ्त करवा सकते हैं। इससे पूर्व राशन कार्ड धारकों को आयुष्मान कार्ड का लाभ उपलब्ध नहीं कराया जा रहा था। आदेश का पालन न होने पर डीएम से वसूला जाएगा जुर्माना। पटाखों से प्रदूषण के मामले में एनजीटी का आदेश। एनजीटी के भोपाल बेंच ने अवमानना याचिका की सुनवाई करते हुए इंदौर, भोपाल, ग्वालियर और जबलपुर के जिला मजिस्ट्रेट को निर्देशित किया कि वायु गुणवत्ता की मॉनिटरिंग करते हुए पूर्व में पारित आदेश का परिपालन करें। एनजीटी के जस्टिस शिव कुमार सिंह और एक्सपर्ट मेंबर डॉक्टर अफरोज की युगलपीठ ने आदेश की अवहेलना कर कार्यवाही की चेतावनी दी। भारत के मोस्ट वांटेड दुश्मनों का पाकिस्तान में धड़ाधड़ खात्मा, मसूद अजहर का करीबी दाऊद भी ढेर। पाकिस्तान में भारत के मोस्ट वांटेड आतंकियों के मारे जाने का सिलसिला शुरू हो गया। पिछले दिनों इस फहरिस्त में दो नए सामने आए नाम, जिनमें से एक शाहिद लतीफ था, जिसे पठानकोट हमले का मास्टरमाइंड बताया जाता है। दूसरा आतंकी आईएसआई का एजेंट मुल्ला बाहौर उर्फ होरमुज है। वो भी पाकिस्तान के भीतर अज्ञात लोगों की गोली का शिकार हो गया था।
केंद्र सरकार निकालेगी विकसित भारत संकल्प यात्रा। केंद्र सरकार दीपावली के बाद देश भर में विकसित भारत संकल्प यात्रा निकालेगी। ये यात्रा देश की 2.7 लाख ग्राम पंचायतों में की जाएगी। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने इसे लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक लेटर शेयर किया। इस पर कहा गया कि केंद्र सरकार के नौ सालों की अचीवमेंट्स को दिखाने के लिए विकसित भारत संकल्प यात्रा निकाली जाएगी। अंतरिक्ष में सबसे बड़ा कदम है मिशन गगनयान। दुनिया भर में लहराएगा भारतीय स्वदेशी तकनीक का परचम। सुदूर अंतरिक्ष के अनंत रहस्यों को खोजने के मानवीय गुणों ने चाँद, मंगल, शुक्र जैसी धरती से परे खगोलीय पिंडों पर मानवीय पदचिन्हों की छाप छोड़ दी है। इस स्पेस रेस में दुनिया के चुनिंदा देशों के साथ भारत भी खड़ा होने के मकाम पर है। अंतरिक्ष में मानव भेजने के भारत के महत्वाकांक्षी मिशन गगनयान स्वदेशी तकनीक से निर्मित देश का ऐसा मिशन होने जा रहा है जो कि भविष्य में दुनिया भर में भारतीय वैज्ञानिक क्षमता का परचम लहराने वाला साबित होगा।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।